हरे कृष्णा आज के प्रसंग में आपका स्वागत है राम जी ने रावन का वद करा और धरम की जीत हुई राम जी ने लक्षमन को कहा कि रावन महा ज्यानी है अंत समय में उससे ज्यान लो नीती क्या होती है रावन से अवश्य सुनो और आशिरवाद लो लक्षमन जी अपने जेश्ट प्राता की आग्या का पालन करने रावन के चर्णों में बैठे और प्रातना की खृपया मुझे उपदेश्ट दीजिए ज्यान दीजिए रावन ने मुस्कुराते हुए स्वागत किया और उपदेश प्रारंब किया बोला लक्षमन मैं सर्व शक्ती मान था इंद्र भी मेरी बात मानते थे स्वर्ग जाना आसान था परन्तु मैंने अपने ज्यान का दुरुपयोग किया जिसके कारण आज मेरी ये स्थिती है शुरूप नखा के कहने पर मैं सीता देवी के स्वंदरे के प्रती मोहित हो गया जो मेरा विनाश का कारण बना रावन बोला अब आगे सुनो एक, अच्छे करम करना हमेशा लाबदायक होता है दो, बुरे करमों को शुरुवात में ही रोक देना चाहिए बढ़ने नहीं देना चाहिए तीन, अपने चालक, द्वारपल और भाई से ग्रिना मत करो वो भेदी होता है, तुम्हें मार डालेगा चार, ये कभी मत सोचो कि तुम हमेशा जीतोगे केवल प्रयास करते रहो, हार जीत का विचार छोड़ दो पांच, जो तुम्हारे अवगुन बताए, ऐसे मित्र को कभी मत त्यागो छे, दुश्मन को कमजोर मत समझो साथ, आकाश के तारों को जुकाने की कोशिश मत करो वो हमारे मार्ग दर्शक है आठ, धहरे से बड़ी कोई तपस्या नहीं नो, संतुष्टी से बड़ा कोई सुख नहीं दस, दया से बड़ा कोई पुन्य नहीं और अंत में शमा से बड़ा कोई शक्तिशाली हत्यार नहीं लक्ष्मन जी ने रावन की पूजा की और ज्यान प्राप्त किया श्री राम राम रमेती, राम राम मनो राम, सहस्त्र नाम संकक्ष, राम नाम वर्ने, लोक समस्त सुखेनो पावन्थू सर्वं श्री कृष्ण अर्पनम